नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में होगा रिकॉर्ड तोड़ इजाफा, सरकार लेने जा रही है कर्मचारियों के लिए एक और बड़ा फैसला। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि अब सरकार 46% महंगाई भत्ते के बाद कर्मचारियों के लिए कौन सा बड़ा फैसला लेने जा रही है और कर्मचारियों की सैलरी में कितना इजाफा होगा। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज आती हैं उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए सरकार फिर से एक बड़ा ऐलान करने जा रही है। माना जा रहा है कि सरकार जल्द ही फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी के साथ डीए एरियर का पैसा भी अकाउंट में डाल सकती है। अगर ऐसा हुआ तो फिर केंद्रीय कर्मचारियों की लॉटरी लगना तो तय ही है, जो किसी बड़ी सौगात की तरह होगा। वैसे मोदी सरकार ने कुछ ही दिन पहले केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के डीए में 4% की बढ़ोतरी की है। दूसरी ओर केंद्रीय कर्मचारी अटके पड़े डीए एरियर की लगातार मांग कर रहे हैं, जो हर किसी का दिल जीतने के लिए काफ़ी है। सरकार ने अभी इन दोनों गिफ्ट देने के आधिकारिक तौर पर घोषणा नहीं की, लेकिन जल्द ही केंद्रीय कर्मचारियों की इसकी भी बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। केंद्र की मोदी सरकार जल्द ही केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ी सौगात देने जा रही है। सरकार फिटमेंट फैक्टर को 2.57 से बढ़ाकर 3 गुना कर सकती है, जो किसी बड़े गिफ्ट की तरह होगी। इसके बाद कर्मचारियों की बेसिक सैलरी में रिकॉर्ड तोड़ इजाफा होगा, जो हर किसी का दिल जीतने के लिए काफ़ी है। दोस्तों, माना जा रहा है कि सरकार इस साल फिटमेंट फैक्टर पर भी फैसला ले सकती है। अगर आपकी सैलरी अठारह हज़ार रुपये है तो करीब इसमें आठ हज़ार रुपये की बढ़ोतरी होगी, जिसके बाद सैलरी बढ़कर छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगी, जिसका फायदा कई लाख परिवारों को मिलना संभव है। इसके अलावा अटका पड़ा डीए एरियर का पैसा भी कर्मचारियों के खाते में आ सकता है। दोस्तों, केंद्र सरकार कर्मचारी और पेंशन भोगियों के डीए एरियर पर भी तगड़ा फैसला ले सकती है। सरकार जल्द ही 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा कर्मचारियों के खाते में डाल सकती है। दरअसल मोदी सरकार ने 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक डीए एरियर का पैसा खाते में डाला था, जिसकी वजह कोरोना वायरस संक्रमण महामारी बताई जा रही है। अब चर्चा है कि सरकार जल्द ही इस पर कोई बड़ा फैसला ले सकती है। उस श्रेणी के कर्मचारियों के अकाउंट में दो लाख अठारह हजार रुपये आना संभव माना जा रहा है। यह रकम महंगाई में किसी बूस्टर डोज की तरह होगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।